इंडेट चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज हम बात करेंगे कि एसी रेयर कंडिशन के बारे में जो बहुत ही कम लोगों को होती है लेकिन जब कोई इससे प्रभावित होता है तब उसे बहुत ज्यादा परेशानी उठानी पड़ती है तो आज हम बात करने वाले हैं मेनियर डिसीज के बारे में मेनियर डिसीज कान से संबंदित एक बीमारी है जो कि वर्टिगो, टिंटस और हैरिंग लॉस का भी बहुत बड़ा कारण है और ये टापिक क्यों कि काफी बड़ा है इसलिए हम दो भागों में इसके जानकारी लेंगे इस भाग में यानि पहले भाग में हम प्रश्ण और उत्तरों की एक सीरीज में समझेंगे कि मेनियर डिसीज क्या होता है, कैसे होता है और इसके क्या-क्या लक्षण है लेकिन इससे पहले यदि अभी तक भी आपने इंडेप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए क्योंकि यहां मिलने वाली जानकारियां पूरी तरह रिसर्च और एविडेंस पर आधारित होती है हमारा पहला प्रशन है मेनियस डिसीज क्या होता है तो मेनिय डिसीज एक ऐसा डिसॉर्डर है जिसके करल व्यक्ति में मुख्य रूप से तीन लक्षल उभर कर सामने आते हैं पहला बहुत अधिक चक्कर आना जिसे वर्टिगो कहा जाता है दूसरा कानों में सीटी की आवाज आना जिसे टिंटस कहा जाता है और तीसरा सुदने की शक्ती में कमी जिसे हेरिंग लॉस कहा जाता है पीडित व्यक्ति को इनके अलावा भी कई समस्याएं होती है जिनके बारे में हम आगे बात करेंगे दूसरा प्रश्न है मैनिय डिसीज चरीर के किस इससे को प्रभावित करता है तो मैनिय डिसीज मुख्यू रूप से कानों को होने वाली बीमारी है और इससे इनर इयर यानि आंतरिक कान प्रभावित होता है आप स्क्रीन पर देखिए हमारा कान तीन हिस्तों में डिवाइड रहता है आउटर, मिडिल और इनर इयर इनर इयर भी कुछ स्ट्रक्चर से मिलकर बना होता है जिसमें सेमि सर्कुलर केनाल्स, यूट्रिकल्स और कॉक्लिय शामिल रहते हैं इन सभी स्ट्रक्चर को एक साथ लेबिरिंथ कहा जाता है अब आप सभी बहुत ध्यान से समझिए के मेनिय डिसिस कहा होता है देखिए, लेबिरिंथ के दो हिस्से होते हैं उपर वाला बोनी लेबिरिंथ और इसके अंदर वाला भाग मेंब्रेनस लेबिरिंथ कहा जाता है अंदर वाले भाग में हमारे कॉक्लिया की डक्ट यादि ट्यूब जैसे कई स्ट्रक्चर और चेंबर होते हैं मेंब्रेनेस लेबरिंथ में एक फ्लूइट भरा रहता है जिसे एंडोलिम्फ कहा जाता है आप स्क्रीन पर देख सकते हैं इसे हरे रंग से दिखाया गया है इसके बहर याने उपर और नीचे वाले चेंबर्स में जो फ्लूइट भरा होता है उसे पैरिलिम्फ कहते हैं ये दोनों फ्लूइट एक जिल्ली से सेपरेट रहते हैं जैसे वेस्टिबुलर मेंब्रेन कहा जाता है तरसल एंडोलिम्फी हमारे शरीर का संतुलन बनाये रखता है जब किसी भी कारण से जिनके बारे हमाँ हम आगे बात करेंगे एंडोलिम्फेटिक चेंबर में फ्लूइट की मातरा सामाने से अधिक हो जाती है तब वेस्टिबुलर मेंब्रेन में खिचा होने लगता है जिसके कारण वेक्तिको टिनिटस और वर्टिको महसूस होता है इसे ही मेनियर डिसीज कहा जाता है क्योंकि एंडोलिम्फी हमारे शरीर का संतुलन मेंटेन करता है जब इसमें ही समस्या आने लएगी तब यह ओव्यस है कि बॉडी बैलेंस बिगड़ेगा चक्कर आएंगे और क्योंकि यह समस्या इनर इयर से संबन्नी थे इसलिए टिनिटस और हैरिंग लॉस जैसी समस्याओं का सामना भी करना पड़ेगा इसके बाद जब एंडॉल इंफेटिक सेक में फ्लॉइट बहुत अधिक जमा हो जाता है तब वेस्टिबुलर मेंबरेंट फट जाती है और फ्लॉइट रिलीस हो जाता है इसके बाद धीरे धीरे वेस्टिबुलर मेंबरेंट ठीक हो जाती है और दोनों चेम्बर्स में fluid की मातरा पहले जैसी हो जाती है इस समय व्यक्ति को बहुत आराम मिलता है लेकिन इसके बाद फिर यही प्रोसेश शुरू होने लगती है और व्यक्ति को vertigo से लेकर hearing loss तक जहेलना पड़ता है यही mania disease का mechanism है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ चुका होगा इसलिए तीसरे प्रश्ण की तरफ चलते हैं तीसरा प्रश्ण है mania disease के क्या लक्षण होते हैं हम कैसे समझे कि किसी को mania disease है या नहीं तो लक्षणों के बारे में हम वैसे पहले ही बता चुके हैं लेकिन यहां कुछ डिटेल में जानकारी ले रिते हैं ताकि पता चल सके कि लक्षण सामन डिजिनेस या टिंटेस के हैं या फिर mania disease के तो कुछ खास लक्षण हैं जिससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि वेक्तिय mania disease से पीडित हो सकता है जैसे पहला लक्षण है चक्कर आना या वर्टिगो mania disease के चक्कर सामन चक्करों या डिजिनेस की तरह नहीं होते हैं ये काफी लंबे समय तक चलते हैं 30 मिनिटों से लेकर कभी-कभी 12 घंटों तक या इससे भी अधिक समय पर जब वेस्टिबल और मेंबरेन फट जाती है और एक्स्टा फ्लूइड रिलीज हो जाता है तब चक्करों से राहत मिल जाती है दूसरा लक्षण है टिनिटस और कान भरा हुआ लगना क्योंकि कान में चाहे वो कॉक्लिय ड़क्ट हो या कोई और भाग फ्लूइड भर जाता है इसलिए कान भरा हुआ लगता है और टिन्टस भी महसूस होता है आम तोर पर मेंबरेन डिसीज के लक्षण एक ही कान में महसूस होते है तीशा लक्षण है फ्लक्टूइटिंग हैरिंग लॉस याने कभी सुनाई देना और कभी सुनाई ना देना फ्लक्टूइटिंग हैरिंग लॉस एक क्लासिकल सिम्टम है जिसके आधार पर यह तै किया जा सकता है कि व्यक्ति को मेंबरेन डिसीज है या नहीं चोथा लक्षण है चक्कर के साथ साथ मितली और उल्टी आना इसके अलावा बैलेंस बनाने में कठना ही होना चलते समय खासकर सीड़ी उतरते समय कठना ही होना और गिरने का डर लगना तो इस तरह के कुछ लक्षण मेंबरेन डिसीज में महसूस हो सकते हैं चोथा प्रश्ण है मैनिय डिसीज के क्या कारण हो सकते हैं तो देखिए अभी तक मैनिय डिसीज का कोई स्पेसिफिक कारण ग्यात नहीं है लेकिन फिर भी कुछ कारण तो होते ही हैं जिन में शामिल है पहला कानों का स्ट्रक्चर यदि ठीक नहीं है तो ड्रेने संबंदी समस्या हो सकती है याने कान में भर हुए किसी भी तरल पदार्थ का ठीक से बाहर ना निकल पाना दूसरा है माईग्रेन वाला सिर दर्थ तीसरा है सिर पर किसी भी तरह की चोट चोथा है वारेल इंफेक्शन या एलर्जिक रियक्शन पाचवा है ओटो इम्मिन डिसीज यानि जब शरीर की अपनी ही इम्मिनिटी सौस्थ कोशिकाओं पर आकरमण करने लगती है तो ये भी मैनिया डिसीज का एक कारण हो सकता है छटवा है बलड वैसल्स का सिकुड जाना इसके कारण भी मैनिया डिसीज डेवलप हो सकता है और इन कारणों के अलाभा अलर्जी और जेनिटिक यानि परिवार में यादी मैनिया डिसीज की हिस्टूरी रही है तो व्यक्ति को या संतानों को भी मैनिया डिसीज हो सकता तो दोस्तों इनी जानकारियों के साथ वीडियो के पहले भाग को समाप्त करते हैं और जैसा कि बताया जा चुका है कि मैनी अडिसीज जैसे इंपोर्टेंट टॉपिक को केवल एक वीडियो में पूरी तरह कवर नहीं किया जा सकता इसलिए इसके दूसरे भाग में आपको इस रोग के डागनॉसिस, मेडिकल ट्रीटमेंट, साफधानियों और कुछ होम रेमिडिस की जानकारी दी जाएगी जिन्हें अपना कर इस रोग से पीडित व्यक्ती काफी हद तक राहत पा सकते हैं और मैं फिर से आपको याद दिला दूँ, क्योंकि समय के कमी के कारण इस वीडियो में सब्टाइटल देना ये इसे पूरी तरह डिस्क्रिप्टिव बनाना संभव नहीं था इसलिए हमारे जिन्भी साथियों को इस वीडियो का टेक्स चाहिए वो इंस्टाग्राम के माध्यम से इसे हिंदी या इंग्लिश लेंग्वेज में ले सकते हैं तो जल्द ही आपसे इस वीडियो के अगले बाग में मिलते हैं थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो है। गन संसास पर वाचिंग यालों के दीन policies वीडियो